इस पहली मुलाकात पर पूरी दुनिया की नज़र टिकी हुई है। इसके लिए सबसे एहम सुरक्षा विवस्था है। बताया जा रहा है कि जब ये दोनों नेताएं मुलाकात कर रहे होंगे तो उनकी सुरक्षा नेपाल की चुनरंदा गोर्खा जवान करेंगे। नेपाल के गोर्खा जवानों को दुनिया में हिम्मत का दूसरा नाम माना जाता है। यूँ तो दोनों नेताएं अपनी सुरक्षा टीम के साथ वहां पहुँचेंगे। लेकिन सिंगापूर पुलिस इस शिकर सम्मेलन के दौरान सुरक्षा वरस्था देखेगी। और उनकी टीम का एक हिस्सा होगी गोर्खा जवान की टुकड़ी। आपको बता दे कि सिंगापूर में शांग्रीला होटल में दोनों नेताओं की मुलाकात का एविजन तै किया गया है। यह मुलाकात 12 जून को सुबह 9 बजे वहां के स्थानी समन इनसार होगी। बताया जाता है कि गोर्खा जवान सिंगापूर में बेहत कम है और यह अधिकतर खास मौकों पर ही नजर आते हैं। जैसे हाल ही में शंग्रीला होटल में हुई सुरक्षा मुद्दे पर कॉन्फरेंस के दौरान गोर्खा जवान तैनात थे। इस कॉन्फरेंस में भारत के प्रधान मंतरी न जैसे एडवानस हतियार हैं। इन गोर्खाओं की खास बात यह होती कि इन हतियारों के बावजुद यह बिना खुकरी की युद्ध की तयारी नहीं करते। यह इनका परंपरिक और पसंदीदा हतियार है। ऐसा माना जाता है कि जब गोर्खा खुकरी निकाल लेता है तो व मुझे यकीन है कि सम्मिट में उन्हें शामिल किया जाएगा। हाला कि दूसरी तरफ सिंगापूर पुलिस के प्रवक्ता ने गोर्खाओं की तैनाती पर पूछे के सवाल पर कोई जवाब देने से इंकार कर दिया। जीद के साथ हुआ। लेकिन गोर्खा जवानों ने उन्हें भारी नुकसान पहुचाया था। गोर्खाओं की युद्शमता से प्रवावित होकर अंग्रेजों ने इनकी भरती बिटिस सेना में शुरू कर दी। अब गोर्खा बिटिस, भारती और नेपाली सेना में सेव वावे ब्रुनोई और सिंगापूर की सुरक्चाबलों का भी एक हिस्सा है।